studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
आपको पता है कि सबसे पहली वर्ल्ड रिपब्लिक्स कहां पे आ रही थी? नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं India is the mother of democracy. वो मदर कौन सी थी? यही 16 महाजनपद में से एक महाजनपद रिपब्लिक बन रहा था। आपको पता है कि इंडिया की सबसे पहले लव स्टोरीज कहां पे लिखी गई थी? इसी 16 महाजनपद में से एक महाजनपद की स्टोरी थी। आपको पता है कि बुद्धिज्म और जैनिज्म का उद्भव कहां से हो रहा था, बर्थ कहां से हो रही थी? इन्हीं 16 महाजनपद में से एक महाजनपद में से हो रही थी। इतनी सारी स्टोरीज, इतनी सारी सोच अपने आप में समेटे हुए है ये सिक्स सेंचुरी बीसी की कहानी। भारत में दूसरी बार अर्बनाइजेशन होने जा रहा था दोस्तों। इससे पहले के एपिसोड में history of Bharat through maps में आपने देखा कि किस तरीके से वैदिक समाज अपने आप को वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया से ईस्टर्न पार्ट में ला रहा था और अब ईस्ट में जाने की प्रक्रिया शुरू हो रही थी, यानी कि अब इंडिया की जो सिविलाइजेशंस आ रही थी वो गंगा को अपना एक्सेस बना रही थी। इंडस की सिविलाइजेशन और इंडस वैली सिविलाइजेशन अब खत्म थी। अब बारी आ रही थी गंगा और उसके ऊपर और नीचे बसे हुए सिविलाइजेशंस के बारे में। लेकिन दो स्टोरीज इसको क्लियर कट तरीके से बता देती हैं। शतपथ ब्राह्मण में एक राजा का नाम है, शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद की एक किताब है, यजुर्वेद का एक अंग है। उसमें एक राजा है विदेगा माधवा। विदेगा माधवा ने अग्निदेव से, इस कहानी का यही मतलब है कि विदेगा माधवा ने अग्निदेव से प्रार्थना की कि मुझे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करने के लिए जमीन दी जाए। अग्निदेव प्रज्वलित हुए और उन्होंने सदा नीरा तक जंगलों को खत्म कर दिया। सदा नीरा आज की गंडक है, यानी कि अग्निदेव नॉर्थ वेस्ट से लेकर सदा नीरा तक उस जंगलों को खत्म कर कर विदेगा माधवा को एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करने की जगह उत्पन्न करवा रहे थे, जगह दे रहे थे। ये जगह इसी प्रकार से आ रही थी। साथ ही साथ एक कहानी बुद्ध की भी। बुद्ध जब मरने की स्थिति में हुए, जब वो मरणासन्न हुए, वो एक नॉन डिस्क्रिप्ट टाउन में चले गए, यानी कि एक और कोई जाना पहचाना टाउन नहीं था, एक एक खाली जगह थी। ये स्टोरी जो है वो मध्यमिका निकाया में लिखी गई है और इस स्टोरी में आनंद और बुद्ध के बीच में हुए डायलॉग के बारे में मैं आपको बता रहा हूं। आनंद जो उनके सबसे फेवरेट डिसाइपल थे, उन्होंने कहा कि तथागत आप इसी जगह को क्यों चुन रहे हैं? कुशीनगर के अलावा हमारे देश में श्रावस्ती है, राजगीर है, पाटलिपुत्र है, कौशाम्बी है, वाराणसी है। आप कुशीनगर जैसे क्षेत्र को अपने अंतिम दिनों के लिए क्यों चुन रहे हैं? यह आपके स्टेटस के हिसाब से नहीं है जगह।
बुद्ध कहते हैं कि नहीं, कुशीनगर एक जमाने में बहुत बड़ा क्षेत्र हुआ करता था, यहां पर महादस्सना नाम के एक राजा हुआ करते थे। ये बारह बाय छह योजन का एक बड़ा सा शहर हुआ करता था। इस कहानी का मतलब क्या है? इस कहानी का मतलब यह है कि सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास गंगा की एक्सिस पर इतने सारे शहर थे जो बुद्ध के डिसाइपल को भी पता थे, बुद्ध को भी पता था। तो आइए जानते हैं इन सब क्षेत्रों के बारे में। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये 16 महाजनपद सबसे पहले लिखे कहां गए हिस्ट्री में। देखिए, बुद्धिज्म की एक किताब है सुत्त पिटक, सबसे पहली लिखी गई किताब थी। बुद्ध के मरने के बाद, उनके महापरिनिर्वाण के बाद सबसे पहले संघ के असेंबली में लिखी गई ये किताब थी। सुत्त पिटक में अंगुत्तरे निकाय एक चैप्टर है। अंगुत्तरे निकाय में काशी, कौशल, वज्जी, मगध, शौरसेना, वत्सा, कुरु, पांचाल, गांधार, काम्बोज, अस्मका, पोटाली, अवंती, ऐसे कई सारे महाजनपद के बारे में मेंशन किया गया है। और ये ज्यादा से ज्यादा महाजनपद हमारे गंगा के एक्सिस पर ही मौजूद थे। तो गंगा का एक्सिस जो कुछ इस प्रकार जा रहा था, ये सारे महाजनपद ठीक इसके ऊपर और नीचे यहां साउथ तक मौजूद थे। ये सारे महाजनपद अब आपको ईस्ट के तरफ जाते हुए मिलेंगे। तो आज का एपिसोड इसी बात को पूरे अच्छे तरीके से बताता है कि हम गंगा के एक्सिस पर कैसे आ गए। आज भी उत्तर प्रदेश हमारे देश का सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड एरिया है, है ना? और यही एरिया जन्म दे रहा था बुद्धिज्म को भी, यही एरिया जन्म दे रहा था जैनिज्म को भी, और यही एरिया में अब भारत की नए सभ्यताएं बसने वाली थी। इसे हम गंगा वैली सिविलाइजेशन तो नहीं कहते हैं, लेकिन एक ऐसा टाइम पीरियड कहते हैं जो 600 बीसीई में नए सभ्यताओं को, नए समाज को जन्म दे रहा था। तो आइए एक एक करके देखते हैं इन सिविलाइजेशंस और इन गणराज्यों के बारे में, और साथ ही साथ इससे जुड़ी हुई बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज के बारे में। मैंने आपको बताया कि सबसे पहले लव स्टोरीज भी यहीं से आ रही हैं। मैंने आपको बताया कि रिपब्लिक स्टेट्स भी यहीं से आ रहे हैं। मैं आपको यह भी बताता हूं कि Buddha will become not just a religious but a deeply political person. जी हां, इसी स्टोरीज से रिलेटेड होंगे। तो महाजनपद की स्टोरीज काफी इंटरेस्टिंग है। And by the end of this lecture, बस 20-25 मिनट के बाद आपको पता चलेगा कि आप कितने अच्छे तरीके से इसे याद भी कर सकते हैं और स्टोरीज के थ्रू हिस्ट्री को आत्मसात भी कर सकते हैं, याद भी कर सकते हैं, यूज भी कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम गंगा के एक्सिस को बनाएंगे। देखिए, इस प्रकार से कुछ गंगा जो है वो चली आ रही है, और गंगा के साथ साथ यमुना भी I will use another ink for Yamuna, और कुछ इस तरीके से दोनों का मिलन जो है संगम में हो रहा है। ज्यादा से ज्यादा महाजनपद इन्हीं के ऊपर और नीचे विराजमान होंगी। We will see right from the starting of the most important Mahajanapadas. सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा एक ऐसे महाजनपद की जो एंशिएंट टाइम पीरियड से जाना जा रहा है। एक टाउन है जिसको आप जानते हैं वाराणसी के नाम से। वाराणसी बनता ही है वरुणा और अस्सी नदी के नाम से। वरुणा उसके नॉर्थ में और अस्सी साउथ में, ये दो नदियां मिलकर वाराणसी को बना रही थी। वाराणसी एक कैपिटल का नाम था जिसके एरिया का नाम था या जिसके महाजनपद का नाम था काशी। जी हां, काशी जो आज विश्वनाथ की नगरी के नाम से जानी जाती है, उसका कैपिटल हुआ करता था वाराणसी। और वाराणसी ठीक गंगा के तट पर अस्सी नदी which comes and meets Ganga, वहां पर आप देखते हैं कि वाराणसी मौजूद थी। वाराणसी के बारे में यह बताया जाता है कि काशी जो महाजनपद थी उनके बड़े घनिष्ठ संबंध, बहुत अच्छे संबंध हुआ करते थे, ठीक उनसे ऊपर रह रहे एक महाजनपद के। ये नगरी आज विश्वनाथ के नाम से जानी जाती है, शंकर भगवान के नाम से जानी जाती है, लेकिन ठीक इनके ऊपर थोड़े से नॉर्थ में एक और महाजनपद थी जो कौशल के नाम से जानी जाती थी। कौशल के बारे में यह बार-बार बताया जाता है कि कौशल के ईस्टर्न साइड में, यानी कि कौशल के ईस्ट में गंडक बह रही है, सदा नीरा बह रही है। कौशल के वेस्ट में, वेस्टर्न साइड में बह रही है गोमती, और उसके बीच में मौजूद है कौशल। कौशल को दो भागों में डिवाइड करती है सरयू नदी, और जो ऊपर वाली क्षेत्र है, जो इसकी कैपिटल है, वो थी श्रावस्ती। तो सरयू नदी जिसका मेंशन रामायण में भी किया गया है, और कौशल जिसका मेंशन ज्यादा से ज्यादा भगवान राम के डायनेस्टी के बारे में बताया गया है, वही कौशल महाजनपद बन रही थी। सो काशी साउथ में, वाराणसी में, ठीक थोड़ा सा ऊपर के क्षेत्र में जाएंगे तो आप कौशल को देखेंगे, और कौशल की राजधानी हुआ करती थी श्रावस्ती, काशी की हुआ करती थी वाराणसी। और इसे सेपरेट कर रहा था बिहार के साथ गंडक या सदानीरा, जिसकी कहानी मैंने अभी आपको बताई। थोड़ा सा ईस्ट की तरफ आते हैं, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज जो कोशी के इस पार, यानी कि कोसी के, अगर मैं यहां पे इस तरीके से कोसी बना रहा हूं तो इसके थोड़ा सा ईस्ट में एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी, एक इंपॉर्टेंट महाजनपद था अंग।
अंग का मेंशन महाभारत में बार बार किया जाता है, लेकिन अंग का मेंशन बुद्धिस्ट टेक्स्ट में भी किया गया है। महाभारत में अंग का मेंशन एज कर्ण की इंपॉर्टेंट टेरिटरी को बताया गया है। इनफैक्ट कर्ण को अंग नरेश भी कहा जाता था। बट अंग और अंग के कैपिटल चंपा आज के प्रेजेंट डे भागलपुर एरिया के लिए जाना जाता है। So Anga became one of the important regions. लेकिन इसी के बीच में, यानी कि गंडक कोसी के बीच में जो इंपॉर्टेंट दो डायनेस्टीज आ रही थी, अब मैं दूसरी डायनेस्टीज के बारे में बात करने जा रहा हूं। अगेन वो ऐसी डायनेस्टीज हैं जो पूरे के पूरे महाजन पद को या पूरे के पूरे अगर मैं कहूं इंडिया के हिस्ट्री को चेंज करने की शक्ति रखती थी। मैं दो डायनेस्टीज के बारे में बात करूंगा। सबसे पहला, गंगा के दक्षिण तट पर, गंगा के साउथ में मौजूद आज के प्रेजेंट डे पाटलिपुत्र और उससे जुड़े हुए डायनेस्टी का नाम मगध। हालांकि ज्यादातर स्टूडेंट्स इस बारे में जानते होंगे कि मगध की सबसे पहली कैपिटल पाटलिपुत्र नहीं हुआ करती थी, वो राजगीर थी, गिरिराज, गिरिवराज जो पहाड़ों के बीच में आ, हुआ करती थी। लेकिन मगध ज्यादातर सदन और गंगा के नीचे वाले एक्सेस पे अपना वर्चस्व रखता था, अपना डोमिनेंस रखता था। तो सवाल आता है कि गंगा के नॉर्दर्न साइड पर अपना डोमिनेंस कौन रखता है, और वो बात कर रहे थे हम वृज्जीज की। और इसके लिए मैं दूसरा इंक यूज करूंगा because Vrijjis अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट थे। देखिए, वज्जीज या Vrijjis northern part of Ganga, Ganga के जैसे ही आप नॉर्थ में जाएंगे बिहार में, वैशाली हो या इवन मुजफ्फरपुर हो या even going up to the borders of Nepal, Vrijjis एक बहुत बड़े गणराज्य के रूप में उभरे थे। They were the real mother of democracy. Vrijjis में यह कहा जाता था दैट uh, वहां पर राजाओं को चुनने की प्रक्रिया थी। 7708 राजाओं की श्रृंखलाएं हुआ करती थी, डायनेस्टीज हुआ करती थी। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको मैं बताऊं, अजात शत्रु जो मगध के नरेश हुआ करते थे, मगध के राजा हुआ करते थे, उनके वहां पर बुद्ध एक बार आए। अजात शत्रु ने अपने प्राइम मिनिस्टर को भेजा और यह पूछने के लिए कहा बुद्ध से कि जरा पूछ के आइए तथागत से, Tathagata was another name of Buddha, कि बुद्ध से जरा पूछ कर आइए कि वृज्जीज को हराया कैसे जाए। जी हां, इसी तरीके से आपको इनकी पॉलिटिक्स समझ में आएगी। देखिए, मगध का वृज्जीज के साथ काफी घनिष्ठ संबंध भी हुआ करता था। They were into matrimonial relationships. Ajatashatru की मदर, मां जो थी वो वृज्जीज से थी, लेकिन फिर भी अजातशत्रु वृज्जीज को पाने के लिए या इस वज्जी एरिया को पाने के लिए काफी उतारू रहते थे। He wanted to annex that area, और इसीलिए उन्होंने बुद्ध से अपना एडवाइस मांगा। आपको और हमें यह लगता है कि बुद्ध सिर्फ रिलीजियस प्रीचिंग्स के लिए जाने जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। बुद्ध ने उन्हें एडवाइस दिया कि जब तक वज्जीज अपने अष्टकुलिकाओं के साथ मिलकर डिसीजन लेते रहेंगे तब तक आप उन्हें हरा नहीं सकते। Ashtakulika is nothing but eight councils that Vajjis used to take decisions from. उनके आठ काउंसिल्स होते थे और सारे डिसीजंस डेमोक्रेटिक रूप से लिए जाते थे। यहां तक कि राजाओं को चुनने की प्रक्रिया भी डेमोक्रेटिक रूप से की जाती थी, सभा और समिति के थ्रू की जाती थी। तो अजातशत्रु को यह बताया गया इनडायरेक्टली कि अगर वहां की काउंसिल्स को आप कमजोर कर देंगे, वहां की डेमोक्रेटिक प्रोसेस को आप कमजोर कर देंगे, तो आप वज्जीज पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। सिक्स सेंचुरी के बाद इन सब महाजनपद में से सबसे इंपॉर्टेंट मगध ही बची, जिन्होंने पूरे के पूरे नॉर्दर्न और even going beyond Narmada Indian subcontinent में सबसे पहला एम्पायर खड़ा किया। उसकी कहानी नेक्स्ट एपिसोड में हम करेंगे, लेकिन यहां पर यह समझिए कि सबसे पहले दुश्मनी मगध और वज्जीज के बीच में होनी इसी समय से शुरू हो रही थी। और बुद्ध का यह एपिसोड उन्हें सिर्फ रिलीजियस नहीं बल्कि पॉलिटिकल कमेंटेटर भी बनाता है। आइए आगे की बात करते हैं। वृज्जीज से ठीक थोड़ा सा वेस्टर्न साइड में, थोड़ा सा ऊपर एक और डायनेस्टी थी मल्लास की, जिसकी इंपॉर्टेंट कैपिटल हुआ करती थी कुशीनगर। आज भी कुशीनगर उत्तर प्रदेश का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर है जहां पर बुद्ध ने अपनी आखिरी सांसें ली। It was also called as Mahaparinirvana, और वो बुद्धिज्म का एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलग्रिम है। मैंने एपिसोड के शुरुआत में ही आपको बताया कि कुशीनगर के बारे में मेंशन किया जा रहा था by Anand and Buddha himself. Mallas Kushinagar को अपना कैपिटल रखते थे। अब बात करते हैं उस डायनेस्टी की जिसने इंडिया को, जिसने Ancient India को अपना सबसे पहले लव स्टोरी दिया। एक्चुअली ये गंगा के दक्षिण कोण पे थी, इवन जस्ट गंगा एक्सिस पे नहीं, यमुना एक्सिस पे। यमुना एक्सिस के नीचे on the right bank of Yamuna एक बड़ा इंपॉर्टेंट सिटी सेंटर है, आज भी है, जिसका नाम है कौशाम्बी। उत्तर प्रदेश से जो लोग होंगे वो इस बारे में अच्छे से जानते होंगे। कौशाम्बी एक ऐसे राज्य का कैपिटल था जिसका नाम था वत्सा।
वत्सा के राजा हुआ करते थे उदयन। राजा उदयन एक दूसरे राज्य के राजा की बेटी से बहुत ज्यादा अत्यधिक प्रेम किया करते थे। उस दूसरे राज्य का नाम है अवंती, जो आज के मध्य प्रदेश के उज्जैन या उज्जैनी और महिष्मती के जैसे सिटी सेंटर्स के लिए जाना जाता है। अवंती के राजा हुआ करते थे राजा प्रद्योत, और प्रद्योत की बेटी वासव दत्ता के साथ उदयन का काफी लंबा चलने वाला एक प्रेम संबंध था। इतना घनिष्ठ हुआ कि सबसे पहले भाषा ने ये लिखा एक text which is called as Swapna Vasavadatta. Not just that, Bhasa ने इसके बाद हर्ष को इंस्पायर किया and king Harsha wrote two plays on the love affair between Udayin and Vasavadatta which is called as Priyadarshika and Ratnavali. दोनों अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट्स हुए। मैं यहां पर आपको वासवदत्ता के बारे में बता रहा हूं। These are the pictures of another dynasty, but I will tell you in detail about that. So Vatsa और अवंती एक दूसरे से इसी बात पर भिड़ते रहते थे और एक प्रकार से तनातनी भी बनी। लेकिन मैं बात करना चाहता हूं वृज्जीज की वापस, because वृज्जीज कोई ऐसी मामूली डायनेस्टी नहीं थी। वृज्जीज की अष्टकुलिकाओं में से, वज्जीज के अष्टकुलिकाओं में से एक और डायनेस्टी उभर के आ रही थी। अगर आपको यह सवाल है कि महावीर और बुद्ध, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताई, वो भी इन्हीं डायनेस्टीज के बीच में से उभर के आ रहे हैं, तो कैसे आ रहे हैं, मैं बताता हूं। वज्जीज के आठ काउंसिल्स में से एक इंपॉर्टेंट काउंसिल्स हुआ करती थी जनात्रिकास की, और जनात्रिकास के जो राजा हुआ करते थे उनका नाम था चेतका। चेतका कोई ऐसे वैसे व्यक्ति नहीं थे। चेतका जो थे वो भगवान महावीर के मामा हुए, त्रिशला के भाई, यानी कि भगवान महावीर की मां के भाई चेतका भी वज्जीज डायनेस्टी के हुआ करते थे। आप समझ सकते हैं। और साथ ही साथ मल्ला डायनेस्टी और मल्ला के बगल में एक और छोटी डायनेस्टी हुआ करती थी शाक्य, शाकाज, जो लुम्बिनी के एरिया में काफी इंपॉर्टेंट थी, प्रेजेंट डे नेपाल के एरिया में इंपॉर्टेंट थी। वहां से आते थे बुद्ध। सो बुद्ध, महावीर, ये सब इन्हीं डायनेस्टीज के पास में हुआ करते थे। And this was a larger scheme of a very concentrated political as well as cultural and urban centers of India. So political हो, कल्चरल हो, अर्बन सेंटर्स हो, वो सारे आप देख सकते हैं गंगा, गंगा की एक्सिस, यमुना, यमुना की एक्सिस के आसपास थे।
तो मैंने आपको कहानी बताई वज्जीज की, मैंने आपको कहानी बताई वत्स की, अवंती की। अब बात करते हैं और दूसरे छोटे मोटे डायनेस्टीज की, जो कि यमुना के उस पार थे। देखिए, महाभारत की लड़ाई में कुरु के बारे में आप सब लोगों ने जाना होगा, पांडव्स और कौरवास की लड़ाई। यह बताया जाता है कि ये जो यमुना का एक्सिस है, जो यहां पर मैंने ब्लैक से बनाया है, यहां पर ज्यादातर लोग रहते थे कुरु डायनेस्टी के, और इनकी कैपिटल हुआ करती थी प्रेजेंट डे इंद्रप्रस्थ, जो यहां पर मैं बना रहा हूं। नॉट जस्ट दैट, थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे, इसी यमुना की एक्सिस पर दिल्ली के नीचे, प्रेजेंट डे इंद्रप्रस्थ, दिल्ली के नीचे आएगा मथुरा, जहां पर रूल किया करते थे शौर्य सेना। यह कहा जाता है इन बुद्धिस्ट टेक्स्ट्स कि शौर्य सेना में यादवा डायनेस्टी के लोग रहा करते थे। मथुरा में आज भी कृष्ण भक्ति अपने चरम पर रहती है। कृष्ण भक्ति is most celebrated in Mathura and Krishna is said to belong to the Yadava dynasty. तो ये वहां से कोरिलेट होता है। एक और डायनेस्टी थी जो कौशल और कुरु के बीच की डायनेस्टी थी। इन्हीं कौशल और कुरु के बीच वाली डायनेस्टी, इस डायनेस्टी के पास इंपॉर्टेंट सिटीज की लड़ियां थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटीज थी इनके पास। मैं बात कर रहा हूं about a dynasty which is known as Panchals. आप यहां पर देखेंगे ये गंगा का जो एक्सिस है, ठीक इसी पर पांचाल्स रहा करते थे। और पांचाल्स के नॉर्दर्न एरिया में सबसे इंपॉर्टेंट क्षेत्र था अहिछत्र, और सदर्न एरिया की ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्षेत्र या सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट सिटी थी काम्पिल्य। अहिछत्र और काम्पिल्य पांचालों की एक प्रकार से the most important city centres थी, ट्रेडिंग सेंटर्स थी, अर्बन सेंटर्स थी। इतना ही नहीं, आज का कन्नौज भी, जो कन्नौज एरिया है, जो अगेन गंगा के तट पर मौजूद है, वो भी पांचाल के एरिया में ही रहा करता था। सो ये गंगा के एक्सिस पर पांचाल, उनके ईस्टर्न साइड पर ऊपर कौशल जो गोमती और सदानीरा के बीच में थी, काशी उसके नीचे जो वाराणसी से चलती थी, उसके ईस्ट में नॉर्दर्न साइड में मल्ला, सदर्न साइड में वृज्जीज और सबसे नीचे मगध और उसके बाद में अंग। आप देख सकते हैं कि कितना घना आबादी और कितनी घनी Monarchy as well as democracy को रखने वाला ये क्षेत्र आपस में सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में इंडिया में कितना महत्व रखता है। लेकिन कहानी अभी खत्म नहीं हुई है। कहानी एक ऐसे महाजनपद की जो आज देश में है ही नहीं। जी हाँ, ये बताया जाता था कि पांडवों से लड़ने के बाद कौरव्स और कौरव्स के डायनेस्टी के लोग जो ज्यादातर अपने आप को गांधार या गांधारी के नाम से पसंद करना जानते थे, वो चले गए towards the side of Indus. और इंडस के उस पार दो क्षेत्र पुष्कलवटी और शलातुरा में रहने लगे। पुष्कलवटी आज का पेशावर है, शलातुरा को लातूरा, फिर लाहूरा और उसके बाद लाहौर के नाम से भी जाना जाता है। यह बताया जाता था कि पाणिनि का एक बहुत बड़ा स्टैचू शलातुरा में पाया गया था। हालांकि we don't find that statue still, but Panini जो संस्कृत के सबसे बड़े ग्रामेरियन बने, अष्टाध्यायी के राइटर बने, उनकी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट स्टैचू जो थी वो शलातुरा में एक जमाने में मिलती थी। ये हमें टेक्स्ट्स के थ्रू पता है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट्स के थ्रू पता है, लेकिन आज हमें नहीं मिलती है। और इस महाजनपद का नाम है गांधारा। गांधारा को और गांधारा के अलावा यहाँ पर हिस्टोरियंस ये भी कहते थे कि यहाँ पर काम्बोज नाम की भी डायनेस्टी थी, जो again towards the Hindu Kush, trans Hindu Kush area में देखी जाती है। गांधार और काम्बोज दोनों ही अब पाकिस्तान साइड में हैं और अफगानिस्तान के एरिया में है। साथ ही साथ तक्षशिला भी एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, जहां पर पाणिनि और चाणक्य दोनों का मेंशन बताया जाता है। लेकिन इंडिया में बचे हुए कुछ और महाजनपद हैं जो आज प्रेजेंट डे राजस्थान में हमें मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मत्स्य एक ऐसा महाजनपद था जिसका सेंटर था विराट या विराट नगर, जो आज के प्रेजेंट डे जयपुर से मिलता है। और इंडिया की सबसे सदन महाजनपद यानी कि मध्य प्रदेश से भी नीचे आज के प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में पैठान में हमें मिलती है एक और महाजनपद जिसका नाम था अस्मका, अस्मका या अस्मका पोटाली। तो ये सारी महाजनपद की कहानी बेसिकली हमने इस लेक्चर में आपको बताई है। लेकिन दोस्तों इसकी आगे वाली जो कहानी थी या इसके आगे वाली जो आने वाली कहानी है वो बस यही है कि किस प्रकार से मगध जो आपको यहां पर दिख रहा है वो अपना चक्रव्यूह चलाता है और इन सारे महाजनपद को आपस में समेट लेता है। मगध बिकम्स ये unifier as well as usurps all the Mahajanapada. आगे की कहानी बस यही है कि कैसे हरण्यक डायनेस्टी हो, शिशुनाग हो, नंदा हो या मौर्याज हो, ये सब उन डायनेस्टीज के नाम हैं जो मगध में एक के बाद एक आते रहे और पूरे इंडिया को कैप्चर करके हमें सबसे पहला एम्पायर दे रहे थे। They were the first samrats, वो सबसे पहले एम्परर थे। I hope you enjoyed the tracing of Mahajanapadas and the interesting stories between them. Vajji का मगध के साथ, वत्स का अवंती के साथ या काशी का कौशल के साथ। Now, before you end the lecture, the most important thing which I want to tell to my dear students, हम जानते हैं कि आपके लिए UPSC की तैयारी एक जर्नी है, इसी प्रकार की जर्नी है, और जर्नी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है समय। जितना ज़्यादा समय, वो कहते हैं ना, it is the process, it is the journey rather than the destination. हम चाहते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी चाहते हैं कि वो 8-7 महीने की तैयारी के बाद हमसे अलग ना हो जाए, बिछड़ ना जाए। We want कि आप जब तक हमारे साथ तैयारी कर रहे हैं, कम से कम तैयारी के बाद 2-3 बार आपका रिविजन तो खत्म हो ही जाना चाहिए। That is why we have bought this golden opportunity. In fact, the first batch is full, numerous exciting response that we have got. इसलिए हमने बैच सेकंड लॉन्च किया है of our foundation batches, that is platinum, gold and silver. अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं और चाहते हैं कि 3 साल या उससे ज़्यादा समय आप हमसे बिताएं, so take the platinum batch, no doubt. आप चाहते हैं आप सेकेंड ईयर में हैं या थर्ड ईयर में हैं, आप चाहते हैं कि 2 साल तक की तैयारी करें और उसके बाद आप एग्जामिनेशन दें, टेक द गोल्ड। अगर आप चाहते हैं कि कम 18 मंथ्स में ही हम तैयारी करके आगे एग्जामिनेशन दें, take the silver one. But you know what, maximum of the students have taken the platinum one because ज़्यादा फर्क है नहीं दोनों के सब्सक्रिप्शंस पे, provided you use the code ASHLIVE. This takes you to our classroom. जैसे ही आप कोड ASHLIVE use करेंगे, you'll get the maximum discounts, you'll come to the classroom. What is the difference in the classroom? Classroom is where the real discussion happens. Classroom is where you debate, you discuss, you analyze the process. Facts तो वही हैं जो चेंज नहीं होने वाले, लेकिन ऐसे फैक्ट्स आए क्यों, आप इसे याद कैसे कर सकते हैं और आंसर्स में प्रेजेंट कैसे कर सकते हैं। अपने आप को एक आइडियल सिविल सर्वेंट पेश करने के लिए आपको Interview में क्या कहना है, मेंस में आंसर्स कैसे लिखने हैं और प्रीलिम्स के क्वेश्चंस कैसे टैकल करने हैं, ये सब कुछ क्लासरूम में ही पढ़कर पता चलता है। So before you take any other step towards your journey to become an IAS officer, Take this step. आप पहले ये स्टेप लीजिए, कोड ASHLIVE यूज करिए, take the admissions into classroom, particularly I teach history. मैं चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को हम डिस्कस करके आराम से बैठकर तीन साल रिगरस तैयारी करके, so that you know by the end of the lectures, by the end of the years, जब आप एलिजिबल होते हैं, you already have revised the syllabus 3, 4, 5 times. That presents you with an unique edge जो और किसी को नहीं मिलेगा. That is where you shine better. And this is what this is from prelims till interview. So I hope you use the code ASHLIVE. The batches are starting, the second batches are starting on 23rd of October. Use this code. Come to the classrooms. That is where the real magic happens. If you have any other question, इसके ऊपर या इसके अलावा हिस्ट्री से रिलेटेड हो, एडमिशन से रिलेटेड हो, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं. You can directly message me also. At the same point of time, any discussions regarding history and its related facts, I'll be more than happy to come with you, to come up with exciting answers and questions with you. So that is what the magic is. Don't wait for any more time. Use the code ASHLIVE. Come to the class. Thank you for watching.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।